नारा चोपड़ा हुई Aishwarya से नाराज और और Munawar ने की पूल में जमकर मस्ती। bigg boss सीजन 17 के लाइव फीड में हमें देखने को मिला Aoora और Munawar साथ में swimming pool में एंजॉय कर रहे होते हैं। जी हाँ, घर में काफी ज्यादा ठंड है, इसके बावजूद भी Aoora और Munawar swimming pool में उतरने का फैसला करते हैं। बल्कि यहाँ पर दोनों को संतरे भी खिलाते हुए नजर आते हैं, जिसे Munawar काफी ज्यादा एंजॉय कर रहे होते हैं। वेल आयशा यहाँ पर Munawar के मेढक होने का टॉन्ट उन्हें मारती है। जी हाँ, आयशा कहती है कि मेढक ही इधर उधर फुदकता रहता है जैसे कि Munawar कर रहे हैं। पर Munawar कहते हैं कि उनके पास इस वक्त माइक नहीं है, वरना वो काउंटर जरूर करते। वेल अरुण भी यहाँ पर Munawar को एक टॉन्ट मारते हुए नजर आते हैं कि Munawar की अब बोलती बंद हो चुकी है आयशा के आने के बाद। इस पर Munawar कहते हैं कि वो कई चीजों को सिर्फ छोड़ देते हैं और इग्नोर करते हैं, हर चीज का जवाब देना जरूरी नहीं होता जैसा कि अरुण करते हैं। वेल यहाँ पर विक्की और अरुण की भी लड़ाई हो रही होती है। विक्की को अरुण लगातार बदतमीज कहते हुए भी नजर आते हैं। वहीं दूसरी तरफ मन्नारा चोपड़ा Aishwarya से काफी ज्यादा नाराज होती है। जी हाँ, घर की कैप्टन ईशा है, लेकिन घर के जो 12 घंटे किचन के थे वो अब खत्म हो चुका है। ऐसे में घर में आज किचन में गैस ओपन नहीं की गई है और सभी घर वाले भूख से काफी ज्यादा परेशान हैं। ईशा कैप्टन होने के नाते इन सारी चीजों का तोड़ निकालती है और मन्नारा से माइक्रोवेव में पोहा तैयार करने को कहती है। वह सभी घर वाले इसके लिए मान जाते हैं, लेकिन Aishwarya यहाँ पर मन्नारा के पास आकर उनसे अपना और नील का पोहा अलग बनाने की बात कहती है, जिससे मन्नारा काफी ज्यादा नाराज होती है, क्योंकि मन्नारा सिर्फ Aishwarya की वजह से बिना टमाटर का पोहा बनाती है, क्योंकि Aishwarya ने टमाटर वाले पोहे को लेकर भी घर में काफी बड़ा मुद्दा बनाया था। वेल यहाँ पर मन्नारा अपनी पूरी तैयारियां कर लेती है और ओवन में पोहा बनाने का आइडिया भी ईशा और मन्नारा का होता है। इसके बावजूद Aishwarya आकर पहले पोहा तैयार करने की बात पर अड़ जाती है। मन्नारा इस बात पे Aishwarya को गलत बताती और कह रही होती है कि घर के बाकी कंटेस्टेंट्स भी भूखे हैं और सिर्फ Aishwarya के लिए वो बिना टमाटर के पोहे बनाने के लिए रेडी हुई थी, लेकिन अब Aishwarya को उनका अलग पता नहीं क्यों पोहा बनाना है और उसमें भी उन्हें पहले बनाना है, जैसे उनके अलावा घर में किसी और को भूख ही नहीं लगी है। मन्नारा इन सारी चीजों को गलत कह रही होती है और कहती है कि मैं भी घर की कंटेस्टेंट हूँ और बाकी सारे कंटेस्टेंट्स भी भूखे हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ Aishwarya को अकेले ज्यादा भूख लग रही है। भला आपका मन्नारा की Aishwarya के लिए कही इन बातों पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।